बच्चों, आपके सामने द्वितीय स्थान के शब्दों की प्रैक्टिस करवा रहा हूँ। द्वितीय स्थान के शब्दों में आपको ये बात ध्यान रखनी है, हर अक्षर को लाइन को टच करना है। कोई भी अक्षर लाइन को बगैर टच करे नहीं लिखा जाएगा। ये द्वितीय स्थान के प्लेस प्लेस की एक विशेषता होती है। इसमें स्वर जो होते हैं, ए ए, ओ ओ, ये सारे स्वर द्वितीय स्थान पे लगेंगे, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब मैं आपको एक एक शब्द की प्रैक्टिस कर रहा हूँ, आप प्रैक्टिस करते जाएँ, एक एक शब्द को लिखते जाइए। नोता, कैमरा, कोप, कोल, कोना, कोमल, कैरेट, खेल, खेप, खोला, मेला, रोजा, रेखा, लेप, लोट, लोटना, लेखा, बोझ, फव्वारा, बेड़ा, बौछार, रौनक, चौका, चोपड़ा, पैमाना, बेट, देखना, झोंका, मेला, भोर, मौलाना, पौधा, नौका, तैरना, औजार, औषध, ओला, गोल, गोता, छोड़ा, खोलना, होद, बोध, एक, अनोखा, मोम, नेट, केला, कोला, कोकण, कोको, कैरेट, कोट, वेग, मौका, खैना, खैरात, खोटा, खोखला, रेठा, रेनकोट, लेटा, लोटा, लोभ, रोकना, फेर, फौलाद, बेला, बेग, चेला, चेक, पेच, पैगाम, देवता, झेलना, घोलते, बेगम, एटम, मैडम, मोसा, मेमना, थैला, ओथ, कोट, औलाद, गेट, गौतम। बच्चों नीचे आउटलाइन भी दिखा रहा हूँ मैं, आप देखें आउटलाइन इन सब की। इसमें सबसे ज़्यादा विशेषता इन शब्दों के अंदर ये है, आप लाइन पर लिखना सीखें, लाइन को टच करना सीखें। इसमें पूरे विषय में इसमें सेकंड प्लेस के स्वर हैं और सेकंड प्लेस पे ही लिखना सीखिए इसको। अगर आप अभी से इसकी प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपको आगे जाके लिखने में परेशानी नहीं होगी। ये हमेशा लाइन को इसमें टच करना ही होगा और वावेल को हमेशा सेकंड प्लेस पे ही लगाना होगा, इस बात का ध्यान रखें। तो आप <clears throat> इसकी अच्छी से प्रैक्टिस करें। ये द्वितीय स्थान के स्वर का अभ्यास कराया मैंने आपको। अब आप इसको धीरे धीरे लिखते जाइए और अभ्यास करते जाइए ताकि आपका कॉन्फिडेंस भी बढ़ेगा। ये उन बच्चों के लिए है जो शॉर्ट हैंड सीख चुके हैं या सीखने की कोशिश कर रहे हैं। वे बच्चे भी जो शॉर्ट हैंड लिख चुके हैं, सीख चुके हैं, वे भी अगर इसकी प्रैक्टिस करें तो कोई बुरी बात नहीं। अगर आपको अच्छी लगती है सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।